हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका। दोस्तों, आप सबको पता है कोविड नाइन्टीन जो है वो पूरे विश्व में एक महामारी का रूप ले चुका है, ठीक है। तो इसी बीच शिवराज सिंह चौहान का एक ट्वीट आता है, उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। आठ अप्रैल को, ठीक है, आठ अप्रैल को ट्वीट आता है। नागरिकों के हित को देखते हुए कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक के बेहतर प्रबंधन के लिए आज से सरकार ने मध्य प्रदेश में एसेंशियल सर्विसेज मैनेजमेंट एक्ट, ठीक है, जिसे इस्मा भी कहा जाता है, ठीक है, एसेंशियल सर्विसेज मैनेजमेंट एक्ट, जिसे इस्मा या हिंदी में अत्यावश्यक सेवा अनुरक्षण कानून कहा जाता है, तत्काल प्रभाव के लिए लागू कर दिया है। ओके, तो चलिए देख लेते हैं इस्मा होता क्या है, ठीक है। क्या है इस्मा? आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून इस्मा हड़ताल को रोकने के लिए लगाया जाता है। इस्मा लागू करने से पहले इससे प्रभावित होने वाले कर्मचारियों को किसी समाचार या पत्र अन्य दूसरे माध्यम से सूचित किया जाता है, ठीक है। इस्मा अधिकतम छः महीने के लिए लगाया जा सकता है। इसके लागू होने के बाद अगर कोई कर्मचारी हड़ताल पर जाता है तो उस पर कार्रवाई की जा सकती है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं सरकारें आखिर ये एक्शन लेती क्यों है, यानी इस्मा जो लगा है वो क्यों लगा। सरकार इस्मा लगाने का फैसला इसलिए करती है क्योंकि हड़ताल की वजह से लोगों के लिए आवश्यक सेवाओं पर बुरा असर पड़ने की आशंका होती है। जैसे कोई भी अगर सरकारी कर्मचारी है, जैसे मेडिकल से रिलेटेड एंबुलेंस चलाता हो या डॉक्टर हो, अगर वो हड़ताल पे चल जाता है तो पेशेंट को प्रॉब्लम होगी, ठीक है। इससे आम जन जीवन जो है बेहाल होगी, ओके। जबकि आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून यानी इस्मा वह कानून है जो अनिवार्य सेवाओं को बनाए रखने के लिए लागू किया जाता है, ओके। अब इसका निष्कर्ष की बात कर लेते हैं हम लोग। इस्मा के रूप में सरकार के पास एक ऐसा हथियार है जिससे वह जब चाहे कर्मचारियों के आंदोलन को कुचल सकती है, विशेषकर हड़तालों पर प्रतिबंध लगा सकती है और बिना वारंट के कर्मचारियों नेताओं को गिरफ्तार कर सकती है। इस्मा लागू होने के बाद यदि कर्मचारी हड़ताल में शामिल होता है तो यह अवैध और अपराध माना जाता है, ठीक है, वो अपराधी माना जाएगा अगर कोई हड़ताल करता है तो। वैसे तो इस्मा एक केंद्रीय कानून है जिसे 1968 उन्नीस सौ अड़सठ में लागू किया गया था, लेकिन राज्य सरकार इसे कानून को लागू करने के लिए स्वतंत्र हैं। थोड़े बहुत परिवर्तन कर कई राज्यों, राज्य सरकारों ने स्वयं का इस्मा कानून भी बना लिया है और अत्यावश्यक सेवाओं की सूची भी अपने अनुसार बनाई है, ठीक है। दोस्तों, ये जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण थी। आप अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की कोई तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेहद ज़रूरी थी, ठीक है। ओके दोस्तों, तो ठीक है, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.